सो हे गाइस, आज जो है मैं आपके लेके आ चुका हूँ Fireboltt की Cobra smartwatch, जो कि अब तक की Fireboltt की सबसे रगेड Smart watch होने वाली है, यहाँ पे देखने को मिलने वाली है, जो आज लॉन्च हो चुकी है। एंड इसकी जो लॉन्चिंग के बाद डिमांड है काफ़ी हाई हो चुकी है। एंड आज मैं आपको इसके सारे फीचर्स बताऊंगा कि किस तरह के फीचर्स लाती है यहाँ पे, एंड जो इसकी रगेड फील है वो तो काफ़ी अमेजिंग से मिलने वाली है आपको यहाँ पे। उसके अलावा यहाँ पे इसके लुक एंड डिज़ाइन की बात करूंगा मैं, एंड आपको बहुत कुछ बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना है एंड वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना अभी जाके। तो फटाफट से मैं अगर आपको इसके स्पेशल फीचर्स बताऊँ तो यहाँ पे आपको 1.78 इंच का AMOLED display मिलने वाला है। उसके अलावा यहाँ पे आपको Bluetooth Calling भी देखने को मिलेगी। एंड बात करूँ यहाँ पे फंक्शंस की तो S P O two monitoring, आपका वॉइस असिस्टेंट, इसका हार्ट रेट ट्रैकिंग एंड यहाँ पे आउटस्टैंडिंग बिल्ड क्वालिटी जो कि 100% मेरे को भी लगी। एंड मैं आपको वॉच ओपन करके दिखाऊंगा तो बहुत ही जो है अलग ही एक रगेड फील आएगी। एंड जो प्रीमियम फीचर्स है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाले हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको Bluetooth Calling, I P sixty eight की water resistant rating and inbuilt mic और स्पीकर मिलने वाला है देखने को। एंड बात करूँ अदर स्पेशल फीचर्स की तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशंस, वेदर अपडेट्स एंड और भी कई फीचर्स मिलने वाले हैं। तो वॉच है जो कुछ इस तरह से रखी हुई मिलती है एंड काफ़ी जो है रगेड फील दे रही है अभी से ही। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके के कार्ड्स देखने को मिल जाए। एंड उसके अलावा ये जो है हमारी यूज़र मैनुअल जो कि हम पढ़ते नहीं तो फटाफट से इसको हटा देते हैं। एंड आपको जो चार्जर देखने को मिलता है वो है मैग्नेटिक पिन चार्जर यहाँ पे, जिसकी अगर मैं बात करूँ तो केबल लेंथ काफ़ी अच्छी साइज़ की मिल जाती है, मतलब एवरेज साइज़ की मिलती है, आपको चार्जर के पास रखना पड़ेगा। एंड उसके अलावा यहाँ पे ड्यूअल पिन मैग्नेटिक चार्जर है, जैसा कि आप देख सकते हैं, थोड़ा सा वाइड लेंथ के साथ। तो ओवरऑल केबल क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो गाइस अगर वॉच की बात करूँ तो आप देख सकते हो कि कितना रगेड फील दे रही है। फटाफट से इसको अनरैप करते हैं एंड देखते हैं कि आ, किस तरह के जो है हमको अंदर फीचर्स एंड लुक डिज़ाइन मिलने वाला है। तो ये रैप हटाते हैं एंड जो यहाँ पे आपको लुक देखने को मिल रहा है काफ़ी रगेड फील है। ओवरऑल लुक बताऊँ अगर मैं आपको तो यहाँ पे आपको देख सकते हो आप स्पीकर ग्रिल मिल रही है। एंड यहाँ पे जो है इसके स्क्रूज जो बोल्ट इन्होंने लगा रखे हैं देख सकते हो कितना जो है रगेड एंड जो है एक टफ एंड रफ यूज़ के लिए जो है आपको इंडिकेट कर रहे हैं यहाँ पे। उसके अलावा इसकी जो लुकिंग है वो भी एकदम रगेड वाली है। एंड अदर साइड की बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है दो बटन्स देखने को मिलते हैं, जिसमें से एक है power on and back button हो गया। तो बात करूँ अगर इसके बेल्ट्स की तो यहाँ पे आपको बेल्ट्स भी इसके अवेलेबल है मार्केट में, नए आप ले सकेंगे। आज लॉन्च हुई है तो आपको थोड़े टाइम अवेलेबल हो जाएंगे सारे बेल्ट्स इसके। तो चलिए गाइस अब वॉच को बूट करते हैं, देखते हैं कि किस तरह के अंदर फीचर्स मिलते हैं। तो यहाँ पे Fireboltt की ब्रांडिंग आ चुकी है। अगर मैं इसके डिस्प्ले की बात करूँ तो काफ़ी जो है प्रीमियम डिस्प्ले लगता है यहाँ पे। एंड AMOLED होने की वजह से इसके जो कलर एंड कॉम्बिनेशन से देख सकते हो आप कितने अच्छे लग रहे हैं। ये जो वॉच फेस है इसका इनबिल्ट वॉच फेस है। यहाँ पे अगर वॉच फेसेस की बात करूँ मैं तो आपको बहुत से जो है वॉच फेसेस मिलते हैं यहाँ पे देखने को, सेवन प्लस वॉच फेसेस, जिसमें से आपका एक कस्टम वॉच फेस होने वाला है। एंड उसके अलावा आप द फिट ऐप में जाके hundred plus free watch faces को एक्सेस कर पाएंगे यहाँ पे, जो मैं आपको आगे कनेक्ट करके दिखाऊंगा वॉच को जब पूरा सेटअप करूंगा। बट उसके अलावा अभी के लिए मुझे ये वाला वॉच फेस सबसे अच्छा लगा है यहाँ पे। एंड इसका जो डिस्प्ले है इसकी रिफ्रेश रेट होने वाली है सिक्सटी हर्ट्ज़ की, जो कि काफ़ी अमेजिंग सी बात है एक और। सो ये गाइस एक ऐसी वॉच बन चुकी है यहाँ पे जो कि अंडर फोर के की प्राइस में सबसे ज़्यादा rugged feel and premium features लेके आ रही है Fireboltt की तरफ से। तो फटाफट से अब मैं आपको इसके अंदर के लुक के बारे में बताऊं तो यहाँ पे आप जैसे ही स्वाइप डाउन करेंगे यहाँ पे आपका कंट्रोल पैनल खुल के आता है। एंड अभी आप देख पा रहे होंगे कि ये बिल्कुल जीरो ब्राइटनेस पर है। एंड कंट्रोल पैनल्स के अंदर बताऊं अगर हम आपको तो यहाँ पे आपका ब्लूटूथ का जो ऑप्शन है देखने को मिल जाएगा। दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है वाइब्रेशंस का, जिसको आप ऑन ऑफ करके रख सकते हैं यहाँ पे। तीसरे ऑप्शन की बात करूँ तो आपको यहाँ पे फ्लैश लाइट मिलती है, जो कि आउटपुट काफ़ी मिनिमल सा लेके आती है, बट अगर ज़्यादा अंधेरा है तो आप इसका यूज़ ले सकेंगे वहाँ पे। थिएटर मोड देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा आपको वेदर अपडेट्स एंड सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। बात करूँ यहाँ पे अगर ब्राइटनेस की, तो मैं अगर आपको बढ़ा के दिखाऊँ यहाँ पे तो फुल ब्राइटनेस पर इसका आउटपुट कुछ इस तरीके का आएगा, जहाँ पे आप अगर सनलाइट में इसको यूज़ करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होने वाली है। एंड आप इजीली जो है सनलाइट में आपको सारी चीज़ें विजिबल होगी वॉच में, क्योंकि रगेड फील बता रखी है तो ऑलमोस्ट आप इसको रफ टफ यूज़ करके देख सकते हैं। तो उसके अलावा यहाँ पे अगर मैं स्वाइप अप करूँ तो यहाँ पे आपको मैसेजेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आपके नोटिफिकेशन सारे आएंगे यहाँ पे। एंड अदर बात करूँ मैं अगर तो स्वाइप लेफ्ट की, तो यहाँ पे आपको कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे AMOLED display है तो कलर एंड कॉन्ट्रास्ट आप देख ही पा रहे होगे। एंड अगर आप स्वाइप अप करते हो कंपोनेंट्स में आके तो आपको जो सारा डेटा है वो देखने को मिल जाएगा यहीं पे ही। नेक्स्ट बात करूँ अगर वापस स्लाइड करके तो यहाँ पे आपको स्लीप मॉनिटरिंग देखने को मिलती है। और इसमें भी आप स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पे आपका सारा डेटा जो है मिल जाएगा अप टू सेवन डेज़ का। हार्ट रेट ट्रैकिंग का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आप पहनेंगे तभी ये कैलकुलेट करेगा। एंड यहाँ पे आपका जो सारा डेटा है वो आपको बता देगा। तो फटाफट से बैक आते हैं, आगे चलते हैं। तो ब्लड प्रेशर भी आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, जिसमें आपका सारा सेवन डेज़ का डेटा जो है शो कर देगा। S P O two monitor देखने को मिल जाता है नेक्स्ट, एंड वेदर आपको यहाँ पे शो कर देगा। उसके अलावा आप यहाँ पे ऐड भी कर पाएंगे अपने अकॉर्डिंग सारे कंपोनेंट जो भी आपको ऐड करने हो, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको जो भी कंपोनेंट्स ऐड करने हो आप कर पाएंगे। लाइक वॉइस असिस्टेंट हो गया आपका, म्यूजिक कंट्रोल्स हो गए, आपका मैसेजेस हो गए, तो आप जो भी चाहें ऐड कर पाएंगे। तो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो आप जैसे ही स्वाइप राइट करते हैं यहाँ पे आपको जो है एक छोटा सा स्प्लिट स्क्रीन देखने को मिलता है, जहाँ पे आपका ऊपर टाइम डेट, नीचे वेदर का, एंड जो आपके रिसेंट आपने यूज़ किए होंगे ऐप सारे वो देखने को आपको मिलते हैं यहाँ पे। तो गाइस अगर मैं आपको यहाँ पे कनेक्ट करके दिखा दूँ, यहाँ पे तो मैंने कनेक्ट कर लिया वॉच को, एंड आप यहाँ पे जैसे ही आएंगे तो आपको वॉच फेसेस एक्सेस करने को मिल जाएंगे। यहाँ पे सेवन वॉच फेसेस इनबिल्ट हैं एंड एक आपका जो है कस्टम वॉच फेस आप लगा पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे आप नोटिफिकेशंस को एक्सेस करवा सकते हैं एंड बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, यहाँ से अपना अपग्रेड भी कर पाएंगे। तो अगर मैं आपको इसकी सारी ऐप्स के बारे में बताऊं तो आप इसकी ऐप्स को कुछ इस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। आपको यहाँ पे एक बार स्वाइप राइट करना है तो आपका स्प्लिट स्क्रीन आएगा, एंड अगेन आप जैसे ही स्वाइप राइट करेंगे तो यहाँ पे आपकी सारी ऐप शो हो गई है। और जैसा कि मैंने अपने आपको मैंने कंपोनेंट्स में बता ही दिया था कि यहाँ पे आपको स्टेप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके अलावा बात करूँ तो आपको phone call, heart rate, sleep, S P O two monitor, blood pressure, जो कि आपके सारे हेल्थ रिलेटेड फीचर्स हैं वो आपको देखने को मिल ही रहे हैं। ट्रेनिंग में अगर मैं लेके आऊँ आपको तो one twenty three plus sports mode यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपके सारे स्पोर्ट्स कवर हैं। एंड उसके अलावा आप कुछ एडिशंस भी यहाँ पे कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो एक वापस रगेड सी फील है, आप इसको रगेड यूज़ कर सकते हैं, रफ टफ। अगर आप कुछ भी एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपका जो रफ टफ यूज़ होगा उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। एंड वॉच की जो ये मेटल डिज़ाइन है, साइड का फ्रेम जो है, ये आपको आपकी वॉच को हर तरह की कंडीशन में प्रोटेक्ट करता रहेगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे I P sixty eight की जो है वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग भी मिल जाती है, तो आपका जो है एक प्लस पॉइंट बन जाता है यहाँ पे ये भी। बैक आके अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे आपने जो भी ट्रेनिंग करी है आप उसके एक्सरसाइज रिकॉर्ड्स चेक कर पाएंगे यहाँ पे। एंड उसके अलावा नेक्स्ट अगर मैं बताऊँ आपको तो यहाँ पे आपको वेदर, शटर प्लेयर, जिसका मैं आपको आगे यूज़ करके बताऊँगा किस तरीके से है। एंड एडिशनल फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको अलार्म, स्टॉप वॉच देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा आपका टाइमर हो गया एंड देन आपका एक और हेल्थ रिलेटेड फीचर हो गया यहाँ पे, जो कि फीमेल्स के लिए काफ़ी यूजफुल होगा। उसके अलावा नेक्स्ट बात करूँ तो कैलकुलेटर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि एक नेसेसरी एंड एक छोटी सी ऐप है जो आजकल हर वॉच में आई रही है। एंड बेसिक फंक्शंस जो है आप यहाँ पे परफॉर्म कर पाएंगे, लाइक आपका एडिशन हो गया या फिर प्लस माइनस लगा के आप जो भी कैलकुलेशंस करना चाहते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट का मैंने बता ही दिया था एंड आपका ऐप डाउनलोड का जो है क्यू आर कोड आपको देखने को मिल जाएगा, बट आप directly the fit app download कर सकते हैं आपकी प्ले स्टोर से जाके। तो गाइस अब मैं आपको इसकी जो है साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ, तो फटाफट से प्लेयर में आ जाते हैं एंड यहाँ पे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ इसका साउंड जो हमको कैसा मिलता है।
I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. Getting cash overseas by the boatload. Wanna ride my wave? That's a no-go. Shake, shake, senoritas going loco. Shake, shake, make it bounce like a pogo. All my haters see it rojo. They big mad 'cause they coming up short like Frodo.
तो यहाँ पे जो आउटपुट है काफ़ी अच्छा मिल जाता है हमको and all over sound quality काफ़ी लाउड थी एंड मुझे क्लियरली जो है सारा ऑडियो आ रहा था। उसके अलावा अगर मैं आपको इसकी कॉलिंग के बारे में बताऊँ तो बैक आके अगर मैं आपको इसके फ़ोन कॉल में ले जाऊँ तो यहाँ पे आप इस तरह से कनेक्ट करने के बाद आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जहाँ पे आप अपने रिसेंट कॉल्स को चेक कर पाएंगे। उसके अलावा आपको कॉन्टैक्ट सारे जो है सिंक करने का मिल जाएगा ऑप्शन, जो आप इसकी ऐप के थ्रू कर पाएंगे। एंड उसके अलावा यहाँ पे आपको डायल पैड देखने को मिलता है, जहाँ पे आप डायरेक्टली यहाँ से कॉल कर पाएंगे। एंड इस तरीके से अगर आप कॉल लगाते हैं तो आपको यहाँ पे सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको वॉच के थ्रू बात करने का, स्पीकर का एंड म्यूट करने का ऑप्शंस मिल जाता है। तो उसके अलावा यहाँ पे आप कॉल को यहीं से कट भी कर सकते हैं एंड आपका जो सारा है आप यहीं से एक्सेस कर पाएंगे एंड यहीं से बात कर पाएंगे, क्योंकि आपको यहाँ पे इनबिल्ट जो है स्पीकर देखने को मिलता है। तो अगर मैं आपको इसके शटर वाले ऑप्शन का यूज़ बताऊँ तो यहाँ पे आपको शटर को सिंपली टैप करना है, देन आपको जो है एक और बार टैप करना है यहाँ पे एंड आपका जो है फ़ोन का ही कैमरा ऑटोमेटिकली इस तरह से ओपन हो जाएगा। एंड देन आपको खाली एक और बार टैप करना है एंड तीन सेकंड के टाइमर के बाद आपकी जो है फोटो इस तरीके से क्लिक हो जाएगी। एंड यहाँ पे आप इसको फ़ोन को कहीं पे भी रख के अपने जो है वॉच के थ्रू आपका फ़ोटो क्लिक कर पाएंगे ईजीली। तो ऑल ओवर अगर मैं आपको सेटिंग्स में लेके आऊँ इसकी अब, तो यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन डिस्प्ले का देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको ऑटो स्लीप का मोड मिलता है, जहाँ पे आपकी वॉच अगर आप नॉर्मल रख दें एंड अपने आप ऑफ होने का टाइम जो है आप सेट कर सकते हैं यहाँ पे। उसके अलावा मेन्यू भी आपको दो मिलते हैं, एक है ग्रिड व्यू, एक है लिस्ट व्यू। जैसा कि मैं आपको बताऊं अगर, तो इसका जो हनीकॉम्ब मोड है काफ़ी स्मूथ है यहाँ पे, क्योंकि ये जो आपको डिस्प्ले मिलता है सिक्सटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो अगेन मैं आपको बैक लेके अगर सेटिंग्स में लेके आ जाऊँ तो डिस्प्ले में आपको जो है ब्राइटनेस का एंड देन वॉच फेस का ऑप्शन मिल जाता है। उसके अलावा वाइब्रेशंस एंड रिंगिंग का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आपको आपका वाइब्रेशन मोड सेट करने को मिल जाएगा, जहाँ पे आप वाइब्रेशंस विद रिंग या फिर ओनली वाइब्रेशंस या फिर ऑफ भी कर पाएंगे। इंटेंसिटी आप सेट कर सकते हैं स्ट्रॉन्ग या सॉफ्ट वाली। एंड बात करूँ यहाँ पे आपको तो low power mode, theatre mode and उसके अलावा यहाँ पे आपका ब्लूटूथ का जो ऑप्शन है वो मिल जाएगा। कॉल रीसेट कर पाएंगे यहाँ पे आप। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का आप यूज़ करके यहाँ पे आप कमांड से इसको वर्क करा सकते हैं, जैसा कि क्लिक करके मैं बोलूँ कॉल वन नाइन एट।
Calling 198.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से कॉल जो है ऑटोमेटिकली लग चुका है।
नमस्कार। We में।
यहाँ पे आपने देखा कि ऑटोमेटिकली जो है इसका ए आई वॉइस है, आप इसको कमांड देंगे तो यहाँ पे आपका जो है कॉल लगा देगा, या फिर आपको कोई भी म्यूजिक सुनना है तो आप वो सुन सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं आपको लेके आऊँ तो यहाँ पे आपको स्क्रीन क्लॉक देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे आपको AMOLED display होने की वजह से आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलता है। तो डिजिटल अगर मैं आपको दिखा दूँ इसका एक सैंपल, तो आप इस तरीके से कुछ इसको रखेंगे तो ये आपका जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। तो इसकी एक खास बात ये लगी कि यहाँ पे आपको बैकग्राउंड में ब्लैक या ऐसा कुछ नहीं देखने को मिल रहा है, आपको ऑल ओवर एक पीछे बैकग्राउंड वॉल वॉलपेपर मिल रहा है एंड उसके आगे आपका टाइम शो कर रहा है। बैटरी ज़्यादा खाएगा बट यहाँ पे जो है एक अच्छा सा एड ऑन लगा मुझे। एंड उसके बाद अगर आप वापस बैक आते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा डिले आपको देखने को मिलेगा, बट अभी के लिए जो ये फीचर है थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स लगा, क्योंकि इन्होंने ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में कुछ नया ऐड किया है। तो इसको मैं ऑफ कर देता हूँ क्योंकि बैटरी परसेंटेज ज़्यादा खाने वाला है। उसके अलावा आपको आपका फाइंड फ़ोन करने का ऑप्शन मिलता है एंड आपको सिस्टम में आएंगे तो तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, restart, power off and reset, and about में आएंगे तो आपका ऐप डाउनलोड एंड वर्जन मिल जाएगा आपको। अब मैं बात करूं अगर ओवरऑल वॉच के व्यू की, इसके जो मैसेजिंग वाले आपका फीचर हो गया या फिर ऑल ओवर आपका जो इसका रगेड फील है, तो जो इसकी प्राइस पॉइंट आई है काफ़ी अच्छी प्राइस पॉइंट पे वॉच है। इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, अभी आप जाके बाय कर सकते हैं। एंड ऑल ओवर जो वॉच का लुक है मुझे काफ़ी पसंद आया, रगेड फील देती है ये वॉच पूरी प्रॉपर तरीके से। एंड इसके जो कलर्स एंड कॉन्ट्रास्ट, इसका डिस्प्ले हो गया सिक्सटी हर्ट्ज़ का, स्मूथ जो इसका डिस्प्ले मिलता है, कलर कॉम्बिनेशंस मिलते हैं हमको यहाँ पे। स्पीकर की बात करूँ तो लाउड क्वालिटी का स्पीकर था, जैसा कि मैंने आपको ऑडियो टेस्ट करके दिखाया। एंड ऑल ओवर एक प्रीमियम प्रोडक्ट यहाँ पे जो हमको मिलता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक करना। होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks guys, thanks for watching the video.